हलो दोस्तो माई नेम है चुमिछ चोदरी और वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उस क्रेश टेस्ट की जो ग्लोबल एनकैप ने मारूती की एल्टिगा पर हाल ही में किया है मारूती एल्टिगा मारूती की टोप 10 कार्स में ये बनी हुई है कभी ये टोप 20 में भी चली जाती है और काफी अच्छी सेल इसकी होती है औक्टोबर 2019 में ही इस गाड़ी ने 7177 उनिट सेल की थी और ये मारूती की काफी अच्छे प्राइस पर बिकने वाली गाड़ी है एक शोरूम प्राइस इसका स्टार्टिग 7.5 लेक्स है तो हम इस गाड़ी से काफी अच्छी सेल की उम्मीद करते हैं तो चलिए सबसे पहले देखते हैं क्रेश टेस्ट की वो वीडियो और बाद में बात करते हैं कि उसका क्या रिजल्ट रहा है करें तो दोस्तों वीडियो आप देख चुके हैं तो दोस्तों वीडियो आप देख चुके हैं अब बात करते हैं इस रिजल्ट की तो मारूती सुजुकी एटिगा को 17 पॉइंट में से ग्लोबल एंड कैप ने 9.25 मार्क्स दिये हैं जो कि एडल्ट ओक्यूपेंट के लिए यानि कि कोई एडल्ट पेसेंजर के लिए और इन मार्क्स के कोडिंग ग्लोबल एंड कैप न अब बात करते हैं चाइल्ट ओक्यूपेंट की तो 49 टोटल मार्क्स में से इस गाड़ी को मिले है 25.16 मार्क्स और उसके कोडिंग 3 स्टार ही मिले है आउट ओफ 5 फॉर चाइल्ट ओक्यूपेंट तो हम कह सकते हैं कि बहुत ज्यादा पूरली परफॉर्म नहीं किया पर बह ड्राइवर और पैसेंजर के लिए फ्रंट वाले पैसेंजर के लिए दोनों के लिए एर बैक दिए गए हैं फ्रंट सीट बेल्ट प्रिटेंशनल बीस गाडी में मौझूद थे इसे के साथ इस गाड़ी में ABS था 4 चैनल साथ ही सीट बेल्ट रवाइंडर के φीचर थे और आईसो फिक्स एनकरीजीस भी इस गाड़ी में थे अब बात करते हैं टेस्ट रिजल्ट की डिटिल्स की तो ड्राइवर और पैसेंजर ढोनों के हैड और नेक को इस गाड़ी ने अच्छी सेफटी प्रोवाइड गी है और ड्राइवर की chest को इस गाड़ी ने marginal protection दी है जब कि passenger की chest को इस गाड़ी ने good protection दी है ड्राइवर और passenger दोनों की knees को इसने marginal protection दी है पर सबसे जहादा negative बात ये है कि इस गाड़ी को 64 km पर hour पर test किया गया है और इस speed पर भी इस गाड़ी की body shell integrity को unstable पाया गया है तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, आगे से जब भी आप कोई गाड़ी लें तो इस गाड़ी के सेफटी फीचर्स के बारे में बात जरूर करें और इसी तरह की और वीडियो देखते रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कोई भी अगर आपके दिमाग में doubt है तो वो हमसे comment box में comment करके जरूर पूछें Thank you so much for watching